Trading सीखना चाहते हैं, इसके लिए कई सारे वीडियोस भी देख चुके हैं यूट्यूब के ऊपर, लेकिन फिर भी Option Trading में कुछ न कुछ चीज़ें ऐसी हो रही हैं जो आपको समझ में नहीं आ रही हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊंगा जो नए लोगों के लिए ज़रूरी है। और सबसे खास बात यह है इस वीडियो की कि बिल्कुल आसान तरीके से बताऊंगा। वीडियो पसंद आएगा तो एक बार लाइक जरूर दबाइएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें Option Trading में कितने तरीके से लोग पैसा कमाते हैं, तो चार तरीका है। Call ऑप्शन बाई करके, पुट ऑप्शन बाई करके, Call ऑप्शन सेल करके, पुट ऑप्शन सेल करके। इन्हीं चार तरीकों से लोग पैसा कमाते हैं Option Trading के अंदर। अब यहाँ पर अगला सवाल आता है कि Option Trading करने के लिए कितने पैसे की जरूरत पड़ेगी, कम से कम कितना पैसा होना चाहिए तो हम Option Trading शुरू कर सकते हैं। तो देखिए, अगर आप ऑप्शन बाइंग का काम करते हैं, चाहे वो Call ऑप्शन बाई कर रहे हैं या फिर पुट ऑप्शन बाई कर रहे हैं, तो पाँच सौ रुपये भी अगर आपके पास है तब भी आप इसमें ट्रेड शुरू कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ऑप्शन सेलिंग की बात करते हैं तो ऑप्शन सेलिंग में लाखों रुपए की जरूरत पड़ेगी। तो अब हम यहाँ पर इस वीडियो के अंदर ऑप्शन बाइंग की ही बात करेंगे, ऑप्शन सेलिंग को नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों, यहाँ पर मैं एक स्क्रीनशॉट आपको दिखा रहा हूँ। बैंक निफ्टी का Call ऑप्शन का कॉन्ट्रैक्ट है। सुबह ओपन हुआ था नब्बे रुपये सत्तर पैसे पे और शाम को जब क्लोज हुआ है तो पाँच सौ चौंतीस रुपये पचपन पैसे पे हुआ है। अब सोचिए कि अगर आपने सुबह इसको नब्बे रुपये सत्तर पैसे पे खरीदा है और शाम को पाँच सौ चौंतीस रुपये में बेच रहे हैं, तो नब्बे रुपये में किसी चीज़ को खरीद कर पाँच सौ चौंतीस रुपये में बेच रहे हैं तो लगभग छः गुना का प्रॉफिट आप ले रहे हैं यहाँ पर। यानी नौ हज़ार रुपये अगर आपने इसमें लगाया होता सुबह, तो ये शाम को तिरपन हज़ार रुपये आपको बना के देता। आपका जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो कई गुना तक बढ़ सकता है, दो गुना, चार गुना, छः गुना, दस गुना तक बढ़ सकता है एक दिन के अंदर ऑप्शन बाइंग में। लेकिन अगर इसके उलट नुकसान की हम बात करें इसमें, तो इसमें लॉस जो होगा आपका, ये जो नब्बे रुपये प्रीमियम आप दे रहे हैं, मैक्सिमम लॉस यही होगा। अगर नुकसान होता है तो ये नब्बे रुपया पूरा आपका डूब सकता है। हालांकि आपके पास एक मौका और है कि आप जब देख रहे हो कि नब्बे रुपए की चीज़ सत्तर रुपये प्रीमियम पहुंच गया, साठ रुपये पहुंच गया, पचास रुपये पहुंच गया, तो पचास रुपये पे आप पोजीशन काट दो, तो वहां पर आपका एटलीस्ट पचास रुपये तो अपना बचा ही लोगे, सिर्फ चालीस रुपये का आपका नुकसान होगा। दोस्तों, अगर बात करें कि Option Trading हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं, तो Option Trading आप बैंक निफ्टी में कर सकते हैं, निफ्टी के अंदर कर सकते हैं, किसी पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर कर सकते हैं। बैंक निफ्टी का लॉट साइज 25 का होता है, 25 शेयर का एक लॉट होता है, 25, 50, 75 ऐसे क्वांटिटी में आप खरीद सकते हैं, एक दो क्वांटिटी नहीं खरीद सकते हैं। वहीं पर निफ्टी की बात करें तो उसका 75 का लॉट होता है, 75, 150 इस तरीके से आप खरीद सकते हैं इसको, एक दो क्वांटिटी नहीं खरीद सकते। तो उदाहरण के लिए मैंने यहाँ पर बैंक निफ्टी को लिया है, मुझे बैंक निफ्टी में ट्रेड करना है, तो ये सारे बैंक निफ्टी के कॉन्ट्रैक्ट मैंने अपने वॉच लिस्ट के अंदर ऐड किया। तो यहाँ पर ये जो पहला कॉन्ट्रैक्ट आपको दिखाई दे रहा है ये निफ्टी बैंक है और इससे ये पता चल जाएगा कि करंट में बैंक निफ्टी कहाँ पर ट्रेड कर रहा है। तो करंट में बैंक निफ्टी जो है छत्तीस सत्तावन पॉइंट पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अब मुझे क्या करना होता है कि उसके ऊपर के कॉन्ट्रैक्ट और उसके नीचे के कॉन्ट्रैक्ट को वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करना होता है। अब छत्तीस हज़ार आठ सौ सत्तावन चल रहा है तो छत्तीस हज़ार नौ सौ के कॉन्ट्रैक्ट को हम ऐड कर सकते हैं, सैंतीस हज़ार के कॉन्ट्रैक्ट को ऐड कर सकते हैं, सैंतीस हज़ार एक सौ के कॉन्ट्रैक्ट को ऐड कर सकते हैं। सौ सौ पॉइंट का अंतर देते हुए ऊपर के कॉन्ट्रैक्ट हम ऐड कर सकते हैं। उसी तरीके से अगर नीचे का कॉन्ट्रैक्ट हमें ऐड करना हो तो वो भी हम कर सकते हैं। छत्तीस हज़ार आठ सौ को कर सकते हैं, छत्तीस हज़ार सात सौ को कर सकते हैं, छत्तीस हज़ार छः सौ को कर सकते हैं, पैंतीस हज़ार तक को भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। सौ सौ पॉइंट का अंतर देते हुए नीचे का कॉन्ट्रैक्ट को भी हम इस लिस्ट में ऐड कर लेते हैं, ठीक है। अब कॉन्ट्रैक्ट को ऐड करने के बाद अब समझना जरूरी है कि इस कॉन्ट्रैक्ट में है क्या क्या चीज़। तो किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में अगर यहाँ बैंक निफ्टी लिखा हुआ आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि ये कॉन्ट्रैक्ट जो बैंक निफ्टी का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। अगर निफ्टी लिखा हुआ आ रहा है तो निफ्टी का कॉन्ट्रैक्ट है, किसी शेयर का नाम लिखा हुआ आ रहा है तो किसी शेयर का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर जो सी लिखा हुआ आता है तो वो कॉल ऑप्शन का कॉन्ट्रैक्ट है, अगर पी लिखा हुआ आता है तो पुट ऑप्शन का कॉन्ट्रैक्ट है। इसके बाद यहाँ पर ये जो नंबर दिखाई दे रहा है छत्तीस हज़ार नौ सौ, छत्तीस हज़ार नौ सौ, सैंतीस हज़ार, सैंतीस हज़ार पाँच सौ, तो ये जो नंबर लिखा हुआ आ रहा है ना, ये स्ट्राइक प्राइस कहलाता है। तो आप अपने इच्छा अनुसार किसी भी स्ट्राइक प्राइस के कॉन्ट्रैक्ट को ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो चीज़ आपको दिखाई दे रही है ये होता है प्राइस, ठीक है। अगर इस कॉन्ट्रैक्ट को आपको खरीदना है तो सत्तानवे रुपये अस्सी पैसा देना होगा, अगर इस कॉन्ट्रैक्ट को आपको खरीदना है तो बारह रुपये पच्चीस पैसे देने होंगे। इसको प्रीमियम बोला जाता है, ये प्रीमियम अमाउंट होता है। यहाँ पर अट्ठारह फरवरी लिखा हुआ रहा है, ऊपर डब्ल्यू लिखा हुआ रहा है, कई कॉन्ट्रैक्ट में आपको दिखेगा। तो इसका मतलब ये है कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट है, डब्ल्यू का मतलब ये हो गया कि वीकली एक्सपायरी का कॉन्ट्रैक्ट है, और ये डेट जो लिखी हुई आ रही है उसी डेट को एक्सपायर हो जाएगा, ठीक है। ये 18 फरवरी को एक्सपायर हो जाएगा। किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में जो डेट लिखी हुई आती है उसी डेट को वो एक्सपायर होता है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो है इसमें डेट नहीं लिखा है, सिर्फ महीना लिखा हुआ है, फेब लिखा हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि ये फरवरी महीने के लास्ट बृहस्पतिवार को एक्सपायर होगा। ये मंथली एक्सपायरी का कॉन्ट्रैक्ट है। देखिए दोनों का स्ट्राइक प्राइस सेम है, छत्तीस हज़ार नौ सौ, छत्तीस हज़ार नौ सौ, और दोनों कॉल ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट हैं, दोनों बैंक निफ्टी के कॉन्ट्रैक्ट हैं, लेकिन यहाँ पर ये मंथली एक्सपायरी का कॉन्ट्रैक्ट है, ये वीकली एक्सपायरी का है। चूंकि मंथली एक्सपायरी का है, इसमें समय ज़्यादा आपको मिल रहा है, पूरे महीने भर का टाइम मिल रहा है, इसलिए इसका जो प्रीमियम है पाँच सौ तेईस रुपये का है। वहीं पर इसी कॉन्ट्रैक्ट का इसमें वीकली एक्सपायरी का जब आप कॉन्ट्रैक्ट देखते हैं तो इसमें समय आपको कम मिल रहा है, इसलिए इसका प्रीमियम अमाउंट कम है। अब यहाँ पर हम समझते हैं कि हमें कॉल ऑप्शन खरीदना चाहिए या पुट ऑप्शन खरीदना चाहिए। तो देखिए, तो बैंक निफ्टी आपको जहां पर भी दिखाई दे रहा है करंट में, वहां से अगर 100, 200 पॉइंट, 300 पॉइंट ऊपर जाने की संभावना है, तब आप कॉल ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट में पैसा लगाएंगे तो आपको फायदा होगा, क्योंकि कॉल ऑप्शन बैंक निफ्टी के साथ चलता है। बैंक निफ्टी बढ़ेगा तो कॉल ऑप्शन बढ़ेगा, बैंक निफ्टी गिरेगा तो कॉल ऑप्शन गिरेगा, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि बैंक निफ्टी गिरा हुआ है तो कॉल ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट भी गिरे हुए दिख रहे हैं, ठीक।
अगर आपको लगता है कि बैंक निफ्टी जो है यहाँ से नीचे गिर जाएगा 100, 200 पॉइंट, 300 पॉइंट, 400 पॉइंट तक, तब आपको पुट ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट खरीदने हैं, क्योंकि जब बैंक निफ्टी गिरता है तो पुट ऑप्शन बढ़ता है और जब बैंक निफ्टी ऊपर जाता है तो पुट ऑप्शन गिरता है। तो इसका मतलब यह है कि जो पुट ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो बैंक निफ्टी के उल्टा चलते हैं और जो कॉल ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं बैंक निफ्टी के साथ चलते हैं। क्लियर? अब देख लेते हैं कि किसी कॉन्ट्रैक्ट को हम अगर बाई करते हैं तो किस तरीके से हमें प्रॉफिट और लॉस होता है। तो यहाँ पर दो कंडीशन आती है। एक कंडीशन तो ये आती है कि हम आज खरीदते हैं आज ही बेच देते हैं, यानी इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं। दूसरी कंडीशन ये आती है कि हम उसको एक्सपायरी तक होल्ड करते हैं। तो पहले पहली कंडीशन को समझते हैं कि अगर इंट्राडे ट्रेडिंग करती हैं तो किस तरीके से प्रॉफिट लॉस होता है। तो सपोज करो कि बैंक निफ्टी अभी जो ट्रेड कर रहा है छत्तीस हज़ार आठ सौ सत्तावन पे कर रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से बैंक निफ्टी 100-200 पॉइंट नीचे गिरेगा, इसलिए मैंने बैंक निफ्टी का वीकली एक्सपायरी वाला 36,800 के स्ट्राइक प्राइस का पुट खरीद लिया एक सौ बीस रुपये तीस पैसे प्रीमियम दे करके। एक क्वांटिटी का प्रीमियम दिया एक सौ बीस रुपये तीस पैसे, तो टोटल मेरा इन्वेस्टमेंट हो गया तीन हज़ार रुपये, क्योंकि मैंने एक लॉट खरीदा था और एक लॉट में पच्चीस क्वांटिटी होता है, तो तीन हज़ार रुपये का मेरा यहाँ निवेश हो गया। इस कॉन्ट्रैक्ट को खरीदा मैंने कितने बजे, ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पे। तो यहाँ पर ग्यारह बज के अड़तीस मिनट पे मैं मार्केट को फिर से देख रहा हूँ तो बैंक निफ्टी जो है वो एक सौ उनहत्तर पॉइंट नीचे गिर चुका है। तो जब मैंने खरीदा था तो लगभग पचास पॉइंट गिरा था, अभी उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर पॉइंट गिर गया, सौ पॉइंट से ज़्यादा गिर चुका है। जिस पुट ऑप्शन को मैंने खरीदा था वो अब एक सौ चौरासी रुपये का हो चुका है। जब मैंने खरीदा था तो एक सौ बीस रुपये का था, अभी एक सौ चौरासी रुपये का हो गया है। तो अगर मैं पोजीशन को अभी काट दूं तो मैं एक क्वांटिटी के ऊपर तिरसठ रुपये सत्तर पैसे का प्रॉफिट बुक कर सकता हूं। तिरसठ रुपये सत्तर पैसे का प्रॉफिट एक क्वांटिटी पे होगा, चूंकि एक लॉट मैंने खरीदा था। तो 25 क्वांटिटी को अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो पंद्रह सौ बानवे रुपये का शुद्ध मुनाफा आपको मिल सकता है। यहाँ पर आपने जो इन्वेस्ट किया था उसको काटने के बाद पंद्रह सौ बानवे रुपये का मुनाफा यहाँ पर हो सकता है। वहीं पर अगर मैंने इसको एक्सपायरी तक होल्ड करने का फैसला किया, अब एक्सपायरी के दिन इसका सेटलमेंट कैसे होगा उसको समझ लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो बैंक निफ्टी और निफ्टी का एक्सपायरी पे सेटलमेंट होता है वो कैश में होता है। वहीं जब स्टॉक का सेटलमेंट होता है तो उसका जो सिस्टम होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। ठीक, तो यहाँ पर देखिए जब एक्सपायरी के दिन मार्केट क्लोज हो गई है पाँच बज के सोलह मिनट पे, जो स्टेटस मुझे दिख रहा है वो ये दिख रहा है कि दो सौ ग्यारह पॉइंट पचपन पैसे पे ये बंद हुआ है। ठीक है, तो मैंने इसको एक सौ बीस रुपये पे खरीदा था, एक सौ बीस रुपये तीस पैसे पे। अब ये दो सौ ग्यारह रुपये पचपन पैसे पे बंद हुआ है, तो एक क्वांटिटी पे मुझे अभी भी इक्यानवे रुपये का प्रॉफिट मिल रहा है। चूँकि मेरी पच्चीस क्वांटिटी थी तो बाईस सौ पचहत्तर रुपये का जो प्रॉफिट है वो मेरे अकाउंट में आ जाएगा। दो तीन दिन का टाइम लगेगा सेटलमेंट होने में, उसके बाद वो पैसा मेरे अकाउंट में आ जाएगा। अब देखिए सेटलमेंट हुआ कैसे, इसको पहले समझ लेते हैं। तो करंट में जो मार्केट क्लोज हुई है फाइनली वो छत्तीस पाँच सौ सत्तासी पे हुई है। ठीक है, और मैंने जो कॉन्ट्रैक्ट किया था वो छत्तीस आठ सौ का किया था।
तो छत्तीस आठ सौ से नीचे market बंद हुई है, मैंने पुट खरीदा था तो पुट में जब नीचे बंद होगी तभी मुझे फायदा होगा। दो सौ ग्यारह रुपये मुझे मिलेंगे। अब इसमें से एक सौ बीस रुपये मैं काट लूंगा प्रीमियम का जो दिया था, उसके बाद इक्यानवे रुपये मेरा एक क्वांटिटी पे प्रॉफिट बचेगा। टोटल पच्चीस क्वांटिटी मैंने खरीदा था तो बाईस सौ पचहत्तर रुपये का यहाँ पर मुझे प्रॉफिट मिल जाएगा। अब मान लेते हैं कि मैंने क्या किया, यहाँ पर छत्तीस आठ सौ चल रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि सौ दो सौ पॉइंट ये जो है कि market ऊपर जाएगा, यानी बैंक निफ्टी ऊपर जाएगा। तो मैंने क्या किया कि ये वाला कॉन्ट्रैक्ट खरीद लिया, कौन सा, छत्तीस नौ सौ का call ऑप्शन खरीद लिया। मुझे ऐसा लगता है कि market ऊपर जाएगा तो छत्तीस नौ सौ का call खरीद लिया। तो इसका जो प्रीमियम दिया है मैंने एक सौ उनतालीस रुपये नब्बे पैसे के हिसाब से पच्चीस क्वांटिटी थी, एक ही लॉट खरीदा तो चौंतीस सौ सत्तानवे रुपये मैंने इसमें लगा दिया। तो यहाँ पर ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट पे मैं देख रहा हूँ कि market ऊपर जाने के बजाय और नीचे गिर गया है। तो जो मेरा प्रीमियम था एक सौ उनतालीस रुपये का, वो अब इक्यानवे रुपये नब्बे पैसे रह गया है। अब अगर मैं चाहूँ तो इसको क्या कर सकता हूँ, पोजीशन को काट सकता हूँ, पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर सकता हूँ। अगर इसको स्क्वायर ऑफ करूँगा तो अपने इक्यानवे रुपये नब्बे पैसे बचा सकता हूँ। अड़तालीस रुपये पर क्वांटिटी के हिसाब से बारह सौ रुपये का यहाँ पर नुकसान हो जाएगा। लेकिन अगर मैंने इसको एक्सपायरी तक होल्ड कर लिया, नहीं पोजीशन को काटा, एक्सपायरी तक होल्ड किया, तो एक्सपायरी के दिन सेटलमेंट किस तरीके से होगा उसको देखते हैं। तो पाँच बज के सोलह मिनट पे जब market क्लोज हो गई है, एक्सपायरी का दिन था, जब मैं यहाँ पर अपने कॉन्ट्रैक्ट को देख रहा हूँ छत्तीस हज़ार नौ सौ के call ऑप्शन को, तो ये पाँच पैसे का हो गया है। तो जो मेरा एक सौ उनतालीस रुपये का निवेश था वो पूरा का पूरा पैसा डूब गया है। एक सौ उनतालीस रुपये एक क्वांटिटी का था, टोटल पैसा मैंने लगाया था चौंतीस सौ सत्तानवे रुपये, यानी साढ़े तीन हज़ार रुपये यहाँ पर पूरा का पूरा डूब गया है। कुल मिला जुला करके बात यह है कि आपने call ऑप्शन खरीदा चाहे put ऑप्शन खरीदा, आपके खरीदने के बाद उस कॉन्ट्रैक्ट का प्रीमियम यानी जो भाव है वो बढ़ जाता है, तब आप बेचते हैं तो आपको फ़ायदा होगा। आपके खरीदने के बाद उसका प्रीमियम घट जाता है, तब आप बेचते हैं तो आपको नुकसान होगा। दोस्तों अगर आप पुराने हैं तब तो आपको पता ही होगा कि Option Trading कितना रिस्की होता है। अगर आप नए हैं तो आपको मेरी सलाह यही होगी कि पहले सीखने की कोशिश कीजिए। अगर आपको लगता है कि आप इसमें काम कर पाते हैं दो चार महीने तीन महीने काम करने के बाद, तब आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि नहीं ये आपके बस की चीज़ नहीं है तो बिल्कुल इसे छोड़ दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो पाँच सौ रुपये लगा के पाँच हज़ार कमाने वाली बात होती है, ये बिल्कुल लालच वाली बात होती है। लोग इसी लालच में फंस जाते हैं और अपने पाँच पाँच सौ रुपये गंवाते रहते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करिएगा, channel पे पहली बार सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।